इस आपको बहुत सभी का आपका इस वेबिनार के अंदर एक्चुली एक blessing class है क्योंकि इसमें मेडम इतना content देने वाली है कि जो लोग एक-दो दिन की class ही कर लेते हैं तो मैं इसे एक webinar ने कहें के एक blessing class ही कहूंगा देखिए जिस तरह आपके शरीर के सारे अंगों में से कोई भी अंग ऐसा आप नहीं कह सकते कि वह में प्रियन नहीं है अगर आपकी एक आंग पर चोड़ लग जाए और इश्वार आपसे बोलेगी इसको आपको ठीक करने के लिए मैं आपको शरीर पर कही और घाव दे देता हूं तो क्या आप मानेंगे क्योंकि अगर शरीर की चोटी उंगली पर भी घाव लगता है ना तो भी उतना ही पीड़ा होती है जितना कि आपको एक major part में उड़ता है तो वास्तु पुरुष यानि कि आपका जो घर है उसमें भी वास्तु पुरुष व वह बहुत ही बहुत ही मैने रखती है तो सारे के सारे वास्तु जो उस पर हम थोड़ी थोड़ी चर्चा करने वाले हैं इसलिए आज हमने topic भी यही चुना है कि आपके गर का वास्तु पुरुष को अगर आपको happy रखना है अपने घर का वास्तु की energies को synchronize रखना है sink में र एक्सपर, पामिस, निमरोजिस्ट और ना जाने क्या-क्या मैडम आपका बहुत-बहुत स्वागत है प्लीज आप प्रिकास डालें क्या आकर यह आपने सोच के रखा थांक यू सर थांक यू आपको भी और स्टार साइन की फैमिली को भी आप सबसे जुड़ने की ऑपिचिन थी, वो टेक्निकल एजुकेशन थी, मैं एक कंप्यूर साइंस एंजिनेर हूं और मैंने उसी में कंप्यूर साइंस में अपना एम्टेग भी किया है और नाव आइम इंटो ओकल्ट, कुछो मेरे स्पेशलाइज़ेशन पील्स है, मैं वास्तु एक्सपर्ट हूं, टारोका बात करती हूं, क्योंकि मैं गणिश्री को ही अपना इश्ट मानती हूं, एक बार हाथ जोड़के आग बंद करके, तीन बार मेरे साथ बोलेंगे, सब लोग बोलिये, जोर से बोलियेगा, ओम गणगण पते नमः, चलिए आग बंद कर लीजे, हाथ जोड़ लीजे, ओम ग मैनम प्लीज एंविट कर लीजे, हाथ जो ब्लेसिंग क्लास हम लीने आई है, वो है वास्तु किया होता है, एक सब्जेक है, साइंस है, नौलेज ये, क्या है, बहुत सारी formal definitions है, और पहले दो webinars में भी मैंने यही कहा है, अभी भी मैं यह कहूंगी, formal definitions तो बहुत सारे है, अगर आप कोई पौधी का नाम बोलेंगे, कि ये पौधा तुलसी का है, साइंस में जाएंगे तो उसका biological नाम मिल जाएगा, कुछ उटपटांग सा कुछ नाम ह आएगा, पर हमें क्या समझाते है, तुलसी का पौधा क्या है, नाम लेते हैं, जिनको हम हाज जोड लेते हैं, जिनकी हम पूझा करते हैं, उनसे हमारे घर में बहुत benefits आते हैं, तो वास्तु को भी हम एक पोर language में, छोटी सी language में समझेंगे, कि वास्तु क्या है, अपने घर से बात करने की कला, एक छोटी सी कला है, जो हमें सीखनी पड़ती है कि किस तरह से हम अपने घर से बात करते हैं, और कुछ नहीं है वास्तु, अगर आपकी बॉडी में, किड्नी में कुछ इशो हो जाए, गले में कोई प्रॉब्लम हो जाए, कानों में, नोज में, कहीं समझे कि एक non-living thing है, महसूस कीजिए कि आपका घर भी सास ले रहा है, उसमें 16 directions है और हर direction कुछ कहती है, कुछ महसूस करती है, अगर आप किसी zone को balance कर देंगे, तो वो zone खुश रहेगा, और उसके जो benefits है वो घर आपको भी मिलेंगे, आपके घर से, अगर किसी zone में balancing नहीं है, अगर कोई zone disbalanced है, तो क्या होगा, वो भी रोईगा, वो दिशा रोईगी, और कहीं ना कहीं आपको भी कुछ ना कुछ problem देगी उसकी वज़ह से, इसलिए वास्तु में हमें कुछ नहीं करना, अपने घर की बात समझनी है, अपने घर से बात करनी है, अपने घर से प्या आपकी सारी directions balanced हो जाती है, क्योंकि हार direction किसी ना किसी तत्व से जुड़ी हुई है, हार direction किसी ना किसी तत्व से जुड़ी है, चीक है, 16 directions के बारे में मैंने बहुत कुछ समझाया था उसके बाद जो webinar था आपको सब कुछ YouTube पे मिल जाएगा उसके बाद जो webinar हुआ था उस webinar में मैंने toilet के उपर पूरी एक class ली थी बहुत सारे remedies बताये थे तो आज भी थोड़ा basic से शुरुवात करूँगी मैं जो लोग पहली बार भी कर रहे हैं मैंने directions को बहुत ही जादा detail में explain किया था पिछले webinar में भी हर घर का एक center point होता है ये है इस घर का center point समझ लीजे कि ये आपका घर है और ये है इस घर का center point center point को क्या कहा जाता है भ्रह्मस्थान center of the house भ्रह्मस्थान यही आपके पूरे घर की उर्जा है positivity है क्यों कहते हैं जिन लोगों को कुछ भी पता है वास्तु के बारे में उन्होंने सुना होगा कि भ्रह्मस्थान जो होता है न उसको खाली रखें वहां पर कोई भारी चीज़े नहीं रखें कोशिश करके कुछ भी न रखें उसे खाली रखें क्यों क्योंकि यही आपके घर में positivity लाएगा कभी-कभी कोई-कोई घर ऐसे होता है न कि आप वहां जाएंगे भांके लोग दुखी है एनरजी उनके डल रहती है पस ऐसे बैठे हुए है कुछ समझने आ रहा है आप भी जाएंगे न आपको ऐसे लगेगा जब बापस आएंगे कि मैं फ्रेश होने नहीं गया था मैं किसी से मिलने नहीं गया था आपको ऐसे लगेगा जिससे मैं किसी गेरी नीन से उठके आया हूँ कि क्या हुआ मेरे साथ पता ही नहीं चला किसी घर में जाकर और कहीं भी आप जाएंगे आपको लगेगा वाव आज तो मुझी बहुत charged up feel हो रहा है, बहुत अच्छा महिसूस हो रहा है, तो उसमें बहुत बड़ा योगदान होता है घर के center area का, यह एक होता है center point और one ninth of the house जो यह होता है, one ninth, कुछ-कुछ लोग one tenth भी बोल देते हैं, यह होता है हमारा ब्रह्म स्थान, कुछ नए ideas आने है, positive energy, सब कुछ यह ब्रह्म स्थान control करता है, अब ब्रह्म स्थान पे खड़े होके, जब आप zero degree पे अपना compass set करते हैं, तो वो दिखाता है आपको north की direction, अब north किस चीज़ की direction है, हमारी कुबेर की direction होती है, कुबेर की direction, पैसे सभी को चाहिए, किस-किस को पैसे चाहिए, हाथ खड़ा कर दीजे, किस-किस को पैसे चाहिए, हाथ खड़ा कर दीजे, किस-किस को चाहिए, पैसे, सभी को चाहिए, सभी लोग हाथ खड़ा करें, क्यों बोलता जाता है कि जिंदगी में नौर्थ इतनी important direction है घर में क्योंकि यही तो कुबेर देर्था की direction है कुबेर का खजाना एक इकलोता खजाना है जो कभी खतम ही नहीं होता निकालते रहे निकालते रहे फिर बढ़ जाता है ऐसा खजाना किसे नहीं चाहिए हम सबको जाहिएगे कजाना इसलिए यह है कुबेर की direction finances की direction होती है हमारी north finances की साथ-साथ experiences life में experience लेना कितना जरूरी होता है life में experience के बिना कुछ नहीं होता क्यों कहते है ममी पापा कहते है न बेटा हम experienced है हमसे समझो हमारी experiences सीको degree तो कितने लोग लेते हैं but experience सबसे ज़्यादा count करता है अच्छा हो या बुरा हो हर experience आपको कुछ न कुछ सिखाता है तो अच्छे experiences आपको कहां से मिलते हैं north की direction से धन भी मिलता है और अच्छे experiences भी मिलते हैं आपको north की direction से कुबेर का खजाना है ये घर में इस direction का बिलकुल ध्यान रखना चाहिए ये direction extend भी हो गए घर में तो कोई problem नहीं है और पैसे आज जाएंगे लक्षमी जी की थोड़ी और कृपा हो जाएगे हमें मनाई थोड़ी है कि इतने ही पैसे चाहिए और नहीं चाहिए धन जितना आए उतना अच्छा है उसके बाद जब हम north से 90 degree बढ़ते हैं तो कहां पहुचते हैं east पे east हमें क्या देता है सुना उगर समने सूरज कहां से उपता है east से उपता है सूरज उपता है east से जब सूरज आएगा तभी पृत्वी पर हर्याली आती है तभी पेड़ पौधी उपती है prosperity आती है जीवन में सब कुछ interconnected और logical है मैं अपनी तरफ से न कोई dreamy बाते नहीं बता रही आपको प्राणी पूर्जा मिलती है sun जब आता है कितना अच्छा लगता है जब घरों में कपड़े दोते हैं at least हमारे इंडियन घरों में तो आज भी western घरों में फिर भी अभी भी होता है कि जो washing machine है न उसी में कपड़े dry हों के निकल जाते है बट इंडियन घरों में हमारी मम्मी हम लोग आज भी क्या करते हैं कपड़े धोके धूप में सुखाते हैं हम भी दो खरीचते हैं वो washing machine क्यों? क्योंकि हमें हर चीज में उर्जा चाहिए, positivity चाहिए चीज जो अमें east से मिलती है वो क्या है? Networking आपका business हो, आपकी job हो आपकी friends हो, आपकी family हो, कुछ भी हो सब आपको किस तरह से मिलते हैं? Networking से आपकी networking ही नहीं आप अकेले रहते हैं आपको किस चीज में growth मिलेगी नहीं आपको emotional growth मिलेगी नहीं आपको financial growth मिलेगी नहीं आपकी कोई mental growth होगी जब अलग-अलग लोगों से मिलेंगे अलग-अलग लोगों को जानेंगे आप हजार लोगों को बताएंगे मेरा ये business है हजार में से कम से कम दो लोग तो आपकी customer बनेंगे और कितने सारे तो professions ही ऐसे हैं जिनमें networking की बहुत जरूरत है networking से क्या-क्या नहीं होता इंडिया में एक word बहुत famous है क्या है वो जुगाण जुगाण कहां से आता है networking से आता है तो east जो हमारी दिशा है ये networking की दिशा होती है जब आप east से right side में 90 degree फिर से लेते हैं तो क्या आता है south south में हमें क्या मिलता है relaxation मिलती है क्योंकि कहते हैं bedroom बना लीजे south में southwest में bedroom कौन सी जगा है जहां जाकर दिन भर का काम करकर इंसान अपनी थकान दूर करता है south में जाके bedroom में जाके relaxation अगर आपका south, south west ठीक नहीं है और यहां पर bedroom तो बना लिया लेकिन direction ही गडबड हुई है कुछ दोशा create किया हुआ है तो क्या होगा दिन की hustle बसल की बाद जब आप कमरे में आएंगे न शांती वहां भी नहीं मिलेगी क्या आप आप ऐसा काम का कि रात को भी घर आके कोई अच्छी नीद न सो पए तो तो यह name, fame और relaxation की direction होती है हमारी south जब हम आगे बढ़ते हैं south sin 90 degree तो हमारे बास आज़ता है west बहुत लोग कहते हैं ना कि मेहनत करते रहते हैं मेहनत करते रहते हैं दिन रात मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी कुछ प्राप्तिया नहीं हो रहे है फिर भी मुझे gains नहीं दिख रहे हैं तो कहां पर प्रॉब्लम है आपके west में क्योंकि west किस चीज की दिशा है west है आपकी दिशा gains की west दिखाता है आपके gains और साथ ही साथ जैसे मैंने north में कहा था यह आपके experience की दिशा है उसी तरह west भी आपके experience की दिशा है life में अच्छी experiences आएं ऐसे experiences आपको मिले जिनसे आप कुछ सीखी और life में आगी बढ़ी उसके लिए north और west दोनों का collectively अच्छा होना बहुत ज़रूरी होता है तब ही आप कुछ अच्छा सीखते हैं और आगी life में बढ़ते हैं north और west दोनों ही हमें अच्छी करनी पढ़ती है काम तो कर रहे हैं कर्म तो कर रहे हैं लेकिन gains कहा से लिने हैं हमें west से कितनी directions हो गएं चार हो गएं हमारी directions चार directions हो चुकिये हैं हमारी अगर आपको अपनी customer building भी अच्छी करनी है तो भी आपका south zone अच्छा होना चाहिए राइट customers ही नहीं मिल रहे हैं तो south मैंने क्या कहा name, fame, relaxation name, fame कब आएगा जब आपकी customers अच्छी होंगे उसके लिए क्या करना है हमें उसके लिए भी हमें south की direction को अच्छा करनी की जरूरत होती है अब आते है north और east के beach में north और east के beach moon हमें क्या direction मिल जाती है north east की जो है हमारे किस्मत की direction जो हम labor class को देखते हैं हमारे घर में काम करने के लिए labor आती है बहुत सारे मजदूर होते हैं जो घर बनाते हैं क्या वो हमसे जादा मेहनत नहीं कर रहे हैं कितनी मजदूर नाम ही क्यों हैं मजदूरी करते हैं वो कितनी मेहनत करते हैं धूप हो चाओ हो बारिश हो ठंड हो कपड़े तक नहीं होते पहनने के लिए चपपल तक नहीं है सर पर भारी समान उठाके गूंगते हैं सारा काम करते हैं दिन भर इतनी मेनत करते हैं लेकिन फिर भी क्या उन्हें उतनी रिजल्ट्स मिलते हैं उन्हें उतनी रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं क्यों? क्योंकि destiny साथ नहीं दे रही है अगर किस्मत हमारी पिट गई तो हम क्या करें destiny का साथ देना बहुत ज़ादा जरूरी होता है बहुत ज़ादा जरूरी और इसलिए north-east जो हमारी direction होती है वो होती है destiny की साथ की साथ skill की और effort की पिछले webinar में भी मैंने थोड़ा-thोड़ा hint ये सब दिया था बहुत अच्छे से explain क्या था लेकिन आज में directions को थोड़ा सा और बता रहे है skill and effort आप किसी चीज को पढ़ रहे हैं आप सब यहाँ आए हैं औकल्स से कुछ जुडाव होगा आपका वास्तु में कुछ interest होगा इसलिए आज जब ये webinar अटेंड कर रहे हैं क्या है वास्तु एक skill है अगर kitchen में कोई lady खाना भी बना रही है वो भी एक skill है क्या हाँ किसी के हाथ का खाना आपको पसंद आता है सही नमक डालना भी एक skill है मैं पूरा डबा नमक का डाल दू कि आप खाना खापाइंगे process procedure तो मैंने कर दिया पूरा खाना बनाने का लेकिन क्या हुँ skill आई नमक डालना है डाल दिया नमक, खालो खाना एक चुटकी डाल दिया या पूरा डबा डाल दिया कि आपको स्वाद आएगा नहीं कितना क्या मसाला डालना है वो भी तो एक स्किल है हर छोटी चीज में एक स्किल है कुछ लोग जो बहुत लीजी हैं और पूरे दिन अराम करते हैं मैं तो बोलती हूँ वो भी एक स्किल है क्योंकि वो भी हर कोई नहीं कर सकता तो कल्यूग में हर चीज एक स्किल पे डिपेडनेंट है तो स्किल कहां से सपोर्ट मिलता है आपको स्किल में नौर्थ इस्ट से एक और डिरेक्शन से भी मिलता है बट नौर्थ इस्ट से अगर किसमत अच्छी है ना तो skill आएगी आपके पास और extra effort एक extra effort करके जो आप अपने काम बना सकते हैं तो extra effort में जो help मिलती है वो भी northies से मिलती है बहुत लोगों में आपने देखा होगा talent है recently अभी मैंने fashion designer की consultation की थी उनके अंगर बहुत talent है लेकिन वो effort ही नहीं कर पाती वो बोलती है कि मैं motivation में lag करती रहती हूँ इतना talent है उन में कि वो ऐसे ही बिना कुछ करें वो उनके pieces 3-4 pieces वो ऐसी rows sell कर देती है अगर वो थोड़ा से extra effort कर लें तो सोचें वो कितना अच्छा कर सकती है राइट तो यह extra effort यह skill कहां से आती है north east से east और south east के बीच में जो यह direction आई यह होती है south east यहां से आपको मिलती है energy body में अगर energy नहीं है अगर bed से उठने का money नहीं करता है तो क्या करेंगे हम कुछ नहीं करेंगे कुछ creative कुछ productive कर सकते हैं बस खयाले पुलाओ बना लेंगे दिमाग में कुछ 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 dream world में तो चले जाएंगे बड़ कुछ creative नहीं कर पाएंगे तो energy मिलती है हमें south east से और यह energy भी हमें extra effort के लिए motivate करती है तो life में अगर आप कुछ extra effort करना चाहते हैं तो आपको north east और south east डोनों को अच्छी तरह से balance करना पड़ता है इसी तरह west और south के बीच में जो direction हमीं मिलती है वो मिलती है हमें south west की direction यहां से भी क्या आता है stability आती है क्यों आती है stability इसका भी logic है क्योंकि मैंने क्या कहा हम stories नहीं पड़ रहे हैं हम सब को जो पड़ रहे हैं it is based on science तो stability क्यों आती है उसका एक logic है यह earth element को represent करती है और वो मैंने अपने पहले webinar में बताया था अप्लीज उसको refer कर सकते हैं यहां पर हमें stability in finances in relationship सब कुछ मिलता है साथ ही साथ नौर्थीस मैंने क्या कहा था skill और efforts की direction है skill की लिए आपका नौर्थीस और साउथ वेस्ट दोनों ही balanced होना बहुत जरूरी होता है अगर आपके अंदर आप चाहते हैं कि आपको एक अच्छी skill मिले तो आपको यह सारी चीज़े होना बहुत बहुत जरूरी है आपकी सारी दिश्राइं balanced होनी बहुत जरूरी है नौर्थीस और साउथ वेस्ट अब बाते हैं नौर्थ और वेस्ट के बीच में जो है नौर्थ वेस्ट की direction support किस-किस को लाइफ में support चाहिए कोई ऐसे इंसान है जो completely one-man show है किस-किस को support चाहिए हाथ उपर कर दीजिए किस-किस को support चाहिए कोई आज तक मैंने नहीं देखा कोई भी इंसान जो one-man show हो अगर हमारी घर में कोई कोड़ा भी collect करने के लिए आता है न even the garbage collector वो भी हमारी life में कुछ contribute कर रहे हैं सपोर्ट हमें हर किसी से जरूरत पढ़ती है support की हर किसी को support चाहिए हर किसी को जिंदगी में कोविड में कोविड वाले टाइम्स में जब हम में से कोई घर से बाहर नहीं निकलता था एक grocery shop खुली होती थी और एक garbage collectors आते थे सोची अगर ये दिवनों चीज़े भी बन दोती हमारा क्या हो जाता one man show कोई नहीं है हम सबको support चाहिए life में और support हमें कहां से मिलता है north west की direction से हमें support मिलता है we get support from the direction of north west support also and circulation also अगर ये direction आपकी ठीक नहीं है तो क्या होगा करजा भी बढ़ता रहेगा आपको ऐसा भ्रमित हो जाएंगे आप आपको लगेगा मेरे पास तो बहुत revenue आ रहे है लेकिन वो कहां spend भी हो रहे है आपको पता नहीं revenue इतना आ रहे है फिर भी आप गरजे में डूब रहे है कोई पैसे लेके भाग गया कभी property sell नहीं हो रहे है कहीं से support ही नहीं बिल रहा है universe आपको support ही नहीं दे रहे है क्यों देगी अगर आप अपने घर की north west को डिरेक्शन को रूला रहे हैं तो है अगर आप अपने बच्चे की पिटाई करते रहेंगे उसकी बाते नहीं सुनेंगे बच्चा रोता रहेगा तो क्या हो बच्चा बड़ा हो कि आपको support देगा है तो अगर आप अपने घर की north West को प्यार नहीं करेंगे अगर उसको दोश रहत नहीं करेंगे तो आपको support कैसे मिलेगा राइट इसलिए प्लीज North-West की direction को हमेशा ध्यान दीजे अगर आपको support चाहिए अच्छा एक और बात movie देखिए अतिथी तुम कब जाओगे अतिथी तुम कब जाओगे what was the concept of movie अतिथी मतलब मेमान भगवान ने of course है वास्तु यह भी कहते है अगर आप मेमान का अधर सकार नहीं करेंगे तो वो आपके बुरे कर्मा में आते हैं लेकिए मेमान आए और जाए तो बहुत इच्छा लगता है पर अगर मेमान पर्मेनेटली रुख जाए तो कैसा लगेगा फिर हमें कोई वास्तु कोई कर्मा नहीं आदाएंगे जस्ट गिव मी वन मिनिट ने तो इसलिए नॉर्थ वेस्ट जो डिरेक्शन है ना वो एर एलिमेंट होता है आता है जाता आता है जाता यहां पर गैस्ट रूम रख लीजे पर अपने बच्चों का रूम मत रखें फिर वो भी मेमान की तरह ही होंगे उनकी शकल देने के लिए उनका हमें अपॉइंट्मेंट देना पड़ेगा मेमान आएगा जाएगा बहुत अच्छा लगेगा अच्छा टाइम स्पेंड करेंगी बहुत अच्छा लगेगा अब कितनी डिरेक्शन्स पढ़नी है हमनी टोटल एट डिरेक्शन्स टोटल हम आठ डिरेक्शन्स पढ़ चुके हैं और हमारा क्या टॉपिक था सोला डिरेक्शन्स हमें पढ़नी है ठीके हमें कितनी डिरेक्शन्स पढ़नी है, टोटल हमें पढ़नी है, सोला डिरेक्शन्स तो हम अब अपनी सोला डिरेक्शन्स को पूरा करते हैं मैं थोड़ा सा यहां पर एरेज करूँगी so that मुझे थोड़ा मेरी वाइट स्क्रीन पर स्पेस मिल जाए और उसके बाद हम आगे की डिरेक्शन्स की तरफ बढ़ते हैं मेजरली हमें यह डिरेक्शन्स और तत्व समझने हैं जब हम यह कर लेंगे ना, तो धीरे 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 वास्तु हमें गेम जैसा लगने लगेगा गेम्स केले में मज़ा आता है ना ऐसे वास्तु को हम enjoy करने लगेंगे कोई भी विद्या अगर हम पढ़ते है ना तो हमें passion होना चाहिए इस तरह पढ़ना चाहिए कि हम उस चीज को enjoy करें और North East को हमेशा याद रखेगा वो North और East से भी जादा important direction है क्योंकि destiny की direction है आपको customer support चाहिए पैसो का support चाहिए किसी भी चीज का support चाहिए तो किस्मत के द्वार को खुलिए पहले और इसलिए कहा जाता है ना कि इसको light रखेए अब यहां पे धम से लाके अब अपना store room रख देंगे तो क्या होगा North East बोलेगे ठीक है तुमने मेरे साथ ऐसा किया अब मैं दिखाती हूँ तुमें तो हार direction की ना बात समझे अब चलिए North और North East के बीच में आ जाते है क्या बना हमारा North North East यह क्या है North of North East क्या है Medicine और Health का zone है अपने दवाई की सारे डबो को यहां रखे जो दवाई आप खाते हैं उसको यहां रखे और फिर देखे कि आप कितने healthy हो जाएंगे कितने जादा healthy हो जाएंगे North East और East के बीच में क्या आता है E.N.E. अब मुझे बताए तो यहां एब भाआ करना ना किसको अच्छा लगता है या बस ऐसी पसंद आपको कि सुब उठे काम पी चले गएंगे वापस आएंगे किस-किस को entertainment पसंद है हाथ खडा कीजे जिस-जिसको भी entertainment पसंद है लाइ जिसको भी बसने हाथ खड़ा करके बताएं, सबी लोगों को चाहिए, कभी-कभी तो हमें बाहर जाके पीज़ा भी खाना चाहिए, कभी-कभी हमें मूवीज भी देखनी चाहिए, कभी-कभी म्यूजिक सुनना चाहिए, डान्स करना चाहिए, लोगों से मिलना चाहिए, तो यह सब चीजें हमें कहां से मिलती हैं, यह entertainment हमें कहां से मिलता है, E, N, E के direction से, अगर आपने इसको दोशित कर दिया, तो लाइफ यही हो जाएगी, सुबह उठे, बैक टांगा, गए, बापस आए, सो गए, नहीं किसी से बात करने का मने, नहीं स्माइल करने का मने, वो स्माइल ही चली जाएगी, वो जो एक लवलीनेस और हैपीनेस होते हैं, देखी वही चली जाएगी, सड़ी, इस्ट और साउथ इस्ट पे आजगते हैं, इस्ट और साउथ इस्ट पे आजगते हैं, अब बिन में इतनी सारी चीजे होती हैं तो उनके बारे में सोचना भी तो होते हैं ओवर्थिंकिंग भी तो करनी होती है हमें अज क्या हुआ अज क्या नहीं हुआ इसने मुझे क्या कह दिया उसने मुझे क्या बोले ऐसा क्यों बोला अपने मन मन में भी तो हमें सारी बाते करने होती है, सारी conversations रिपीट करने होती है तो उसका क्या zone है EAC, इसलिए सबसे अच्छा क्या है, यहाँ पर toilet बना दो toilet जाओ अराम से, हम अपने body को भी light कर सकते हैं सोच के अपने thoughts को भी light करके उदर throw करके वापस आ सकते thinking and churning का zone हो गया हमारा south और south east अब जब यहाँ पर overthinking कर ली, यहाँ पर सोच लिया दिमाग में, इसमें ये कह दिया, उसमें वो कर दिया, ऐसा कर दिया तो क्या होगा कि जादा negativity होगी तो confidence लूज हो जाता है तो इस confidence को कैसे वापस लाएं south south east से, यह है हमारा zone of confidence यह अगर आपकी साथ है, अगर आपका यह वाला जो zone है, यह zone अगर आपको support करता है, तो क्या होगा आपकी life में कभी भी confidence की कोई कमी नहीं रहेगी अब चलिए आज जाते है, south of, south west पर यह किसका zone है, disposal का zone चलिए negative thinking कर ली, confidence ले लिया, अब जो बिकार की चीज़े उनको बहार निकाल के सिखते हैं और फिर से खुश हो जाते हैं तो यह disposal का zone, बिकार की चीजों का zone इसलिए यहाँ पर भी toilet बनाया जा सकता है क्योंकि यह disposal का zone है बिकार की चीजों को फेखने का zone है west of south west is one of my favorite zones one of my favorite zones क्योंकि यहां से हमें life की दो बहुत important चीज़े मिलते हैं पहली है education और दूसरी क्या है savings also आपके weapons के लिए भी बहुत अच्छा zone है पैसे कमाली गेंज मिल गए but savings करनी है नहीं करनी है हाथ खड़ा कर दीजी savings चाहिए नहीं चाहिए rainy day पता है ना क्या होता है rainy day मतलब मुश्किल वाली दिन तो rainy day की preparation करनी है नहीं करनी है और बच्चों को और खुद को अच्छा education देना है नहीं देना है खुब savings कर लीजी लेकिन बच्चे पढ़ लिखके कुछ कर रही ही नहीं तो क्या होगा savings उनी के उपर तो खर्च कर देंगे इतने सालों की जम्ह पूंजी खराब तो education भी important है, savings भी important है सबको करनी है, इसलिए इस वाले zone को बहुत अच्छी से यूज कीजिए WSW course में मैं आपको समझाओंगी अच्छी तरह से North West और West के बीच में आ जाते हैं जो कि है West North West का zone Life में गुस्सा आता है किस कौन से इस इंसान है जिसको कभी गुस्सा नहीं आया जिसको गुस्सा कभी ना कभी तो आया है, हाथ खड़ा कर दीजे गुस्सा आता है frustration होती है low emotion feel होता है यह सारी चीज़े होती है तो उनको कहा निकालना है कौन से जोन में WNW कोप भवन यहाँ पर जाएए एक rocking chair पे बैठ जाएए थोड़ी देर आगे पीछे हे लिए frustration गुस्सा निकल जाएगा और लास्ट आ जाती है हम नौट नौट वेस्ट पर लास्ट ली हम आ जाते हैं हमारे नौट नौट वेस्ट पर नौट नौट वेस्ट किसका होता है यंग कपल्स का रूम होता है क्यों यंग कपल्स का रूम होता है यंग कपल्स में क्या चाहिए attraction initially जब relationship की शुरुवात होती है वो किस चीज़ पर होती है attraction पहली दिन कोई किसी के दिल के अंदर नहीं जाके दिखेगा कि तुम तो अंदर से बहुत सुंदर हो कुछ महीनों के बाद कुछ सालों के बाद सिर्फ अंदर की ही सुंदर का matter करती है किसी को नहीं पसंद कि मेरी जो वाइफ है वो है तो बहुत beautiful लेकिन जब खाना बनाती है न तो ऐसे फेक की देती है मुझे table पर यह गुसा हो जाती है तो खाना ही नहीं मिलता है और कोई किसी को नहीं पसंद ऐसे husband है तो बहुत ही सुंदर बहुत smart, tall, dark, handsome, बहुत अच्छे हैं वेकि मुझे कभी सिधे मुबात ही नहीं करते है मेरी problems ही नहीं understand करते है तो शुरू में जो bonding होती है वो attraction पे होती है धीरे धीरे हम अंदर की beauty को of course identify करते है लेकिन attraction भी बहुत जरूरी है एक couple में एक relationship में तो उसकी जो direction होती है वो है ये north-north west ये 16 directions के बारे में मैंने आपको कुछ basics पढ़ाएं अपनी तरफ से कुछ basics पढ़ाएं है so that मैं आपको कुछ idea दो कि वास्तू होता क्या है किस चीज़ पर based होता है और exactly होता क्या है जब आम इसे course में पढ़ेंगे तो पढ़ने के लिए और भी बहुत कुछ है क्या दोशा है exactly किस तरह दोशा को हटा दीजिए अब अगर आप किसी बुज़ूर के घर में जाएंगे या किसी की भी घर में जाएंगे अब मेरे भी घर में आजाएं और में को बोलें कि आपका तो ना घर सारा ही गलत है आप इसको ना दूसरे मकान में शिफ्ट हो जाओ मैं अपना सर ऐसे पकड़ लोंगी आप मैं बोलूगे आप मुझे पैसे लाके देदो आप मुझे घर खरीद के देदो फॉर्णिश करा दो फिर मैं शिफ्ट हो जाओंगे ऐसे कैसे मैं अपना घर छोड़ के शिफ्ट हो जाओंगे तो वास्तू में अगर दोशास है भी तो एक अच्छे वास्तू कंसल्टेंट की आट क्या है उन दोशास को समझना लेकिन बिना demolition के भी उनको rectify करा क्योंकि हर कोई नया घर नहीं बना रहा है और हर कोई इस paying capacity में नहीं है कि वो घर को demolish कर पाए राइट? हर कोई इस paying capacity में नहीं है कि वो घर को demolish कर पाए तो इन चीजों का ध्यान हमें रखना पड़ता है और यही ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं जो हम आगे जाके कोर्स में पढ़ेंगे यह एक छोटा सा ग्लिम्स था जो मैं आपको देना चाहती थी वास्तु के उपर वास्तु से हम अपनी medical issues को और अपने हर तरह की issues को correct कर सकते हैं तो वो large large extent कोई इंसान आपको support नहीं दे रहा है आपके आपके boss से नहीं बन रही है चोटी-चोटी वास्तु की remedies से हम उसको ठीक कर सकते हैं क्योंकि वास्तु बढ़ने का फाइदा तब ही है जब हम एक proper remedial वास्तु करें अब यहां अब आगे आप एक पर से चोटा सजो पढ़ाना चाहती थी कुछ देना चाहती थी तो वो तो मैं दे चुकी हूं अभी आगे आप और होब हमने आपको आंसर देने की कोशिश की आपकी जितने भी कोशन से सब सब लोग हैंडेस कर लीजिए और कैमरे ओपन कर लीजिए कि करकर हम question answer session लेंगे आपको कोई particular question पूछना है तो उसके लिए भी आप हैंड़ेस कर सकते हैं इसे पहले कि मैं बता दूँ कि मैडम की एक वास्तु के उपर एक बहुत ही बहुत ही वर्क्षोप फंद्रा दिन की वर्क्षोप यानि की लगबक आधे महने की यह वर्क्षॉप जर्की से दो गंटा यानि कि लगबक कुछ पढ़ांगी इसमें कालर जोन वगेरा सब कुछ जी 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 सबसे पहले मैं बस कोर्स की हाइलाइट बताना चाहती हूँ जो की है मैप पे प्लॉट करना मैप को बनाना सीखना हम लोग वास्तु सीख लेते हैं बहुत सारी चीजें सीख लेते हैं लेकिन एक चीज जहां और उसको रीड करना यह दोनों चीज़े हम समझेंगे तो डेवाइस में आपको ब्लेम्स देना चाहती हूँ पहले दो दिन जो हम समझेंगे यह सोला डिरेक्शन जो समझी अभी हमने बहुत ही सौफिस लेवल और बेसिक समझे हैं इनको प्रॉपरली डीटेल में पांचो मीनिंग है उनका कैसे करेक्शन होता है कैसे रेमेडी है तो कम से कम दस दस रेमेडी तो मैं हर डिरेक्शन की दूंगी ही दूंगी आप प्लॉट को सिलेक्ट कैसे किया जाता है कौन सा शेप होना चाहिए कैसा सॉइल होना चाहिए किस तरह से हम देखे कि यह प्लॉट अच चीजों को समझना बहुत जादा जरूरी हो जाता है तो हम क्या समझेंगे सारी चीज़े जो घर के अंदर होती है इन डीटेल लिविंग रूम को, किचिन को समझेंगे हम कि हर सोला डिरेक्शन में अगर आपकी किचिन या लिविंग रूम आ रहा है तो उसका क्या मतलब है कौन सी डिरेक्शन सही है उसमें से जो गलट डिरेक्शन अगर वहाँ है तो उसका नेगेटिव इंपाक्ट क्या है ये तो हमें पता है कि गलट डिरेक्शन में तो इसकी रेमिडी कर दू पर हो सकता है वो जो negative impact है, चायद वो आपको इतना impact भी नहीं कर रहा है, या शायद आप उतनी negativity के लिए ready है, you are okay with it, तो आपको remedy भी नहीं करने पड़े, तो हम remedy correction भी समझेंगे और हर चीज का solar direction में placement भी समझेंगे, उसके बाद आ जते है study room और पूजा room, ये वाली rooms कहा होन चाहिए, दो most important चीजे जो होती है, study room और पूजा room, mostly सब लोग मुझे कहते हैं, हमारा हमें कहीं भी shift कर दो, बच्चो का room ठीक हो, बच्चो का पढ़ाई का area ठीक हो, तो ये solar directions में, हार direction में हम इन चीजों के impact समझेंगे, हम bedroom की directions को, और bedroom के अंदर जो जो चीजे हैं, सब क क्या impact से, उसके बाद tanks, जो तीन तरह की चीजे होती है, underground tank, storage tank, overhead tank, और pipelines कहां होनी चाहिए, इन सब के बारे में हम detailed discussion करेंगे, day six पे, toilet जो के एक बहुत important topic है, मैंने अपनी second webinar और वास्तु, जो आपको YouTube पे मिल जाएगा, उसमें भी समझाया था इसके बारे में, garage, vehicle parking, ये सब चीजे, सब कुछ कहां, कैसे होना चाहिए, और हर चीज का, सारी के सारी solar directions के उपर हम समझेंगे, कि कैसे होता है, सर, आगर आगी बड़ें, balcony, staircase और lift, बहुत लोग हैं, even flats में भी lifts होती हैं आजकर, सीड़ियां तो duplex घरों में भी होती हैं, bungalows में भी होती हैं, कभी-कभी अगर आपका single floor भी है, तो भी 3-4 सीड़ी बन जाती हैं उसमें, तो सीड़ियां, balcony, lift, इन सभी चीजों का इतना म है तो है, और यह सब समझेंगे हम, day 8 पर, आप लोगों ने सुना होगा ना कि east की entry बहुत अच्छी है, north की entry बहुत अच्छी है, पर जब हम 32 gates के बारे में पढ़ेंगे ना, आपके misconceptions clear हो जाएंगे, yes, east की entry अच्छी है, लेकिन east में भी कितनी सारी तरह की entries होती हैं, उसमे इसे कौन सी entry अच्छी है, east की, कौन सी अच्छी नहीं है, इन सब चीजों को समझना बहुत जादा जरूरी है, और day 9, 10 पर हम समझेंगे, घर में अगर cuts है, extensions हैं, उनके बारे में कैसे हम उन्हें identify करें, और पहले तो यही लोगों को नहीं समझ आता कि हम घर की facing कैसे निका कोई फ्लाइट में रहता है, कोई बंगलो में रहता है, लोग को facing पर ही confused हो जाते हैं बहुत बार, यह सारी चीज़े हम understand करेंगे, कॉर्स में, cuts, extension, remedies understand करेंगे, remedy तो हम almost हर चीज़ में हम remedy करने वाले हैं, हर चीज़ में, remedy तो जितना possible है, मैं आपको उतनी remedies सखाने वाले हैं, इस course में, सर उसके बाद अज़े हम, color therapy, बहुत important है, कितनी बार तो जो correction होता है न, आगर आप color सी balancing कर दे तो correction ठीक हो जाते है, सुने नीला पथर लगा दो, हरा पथर लगा दो, क्यों यह colors, कौन सी colors कहां पर करने हैं हमें, और यह हम खुद से समझ जाएगे, किसी और का नहीं भी करना चाहते हैं, तो at least अपन आप कर लेंगे न, और degree, यह दिख लेगे, इंस्ट्रुमेंट देख पा रहे हैं आप लो, सर दिखाई दे रहे हैं क्या, एक बार मेरी स्क्रीन पे कर सकते हैं, मेडम आप अपने स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं, एक मिनुत सर नी मुझे, मुझे आप स्पोटलाइट कर सकते ह है मेडम, अच्छा, ओके, यह आप सब लोगों को दिखाई दे रहा है, यह शक्ती चक्रा, यह इंस्ट्रुमेंट, बहुत लोग अपनी जोनिंग इसले नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उने सेंटर पॉइंट ही निकालना आते हैं, तू मिनिट्स में आप इसे सेंटर पॉइं इसे मेप पर फाइंड आउट करते हैं, कैसे हम राक्टिकली उसे घर में फाइंड आउट करते हैं, वो सारी चीजें हम इन इंस्टुमेंट के हैं से समझेंगे, वी वी आगूइं टो अंडरिस्टाइजें इच अन आवरी थिंग इन दिटेल प्रॉपर्ली, केस्टइज करेंगे, plotting करेंगे, map बनाना समझेंगे और बने हुए map को कैसे study करना है, कैसे correction करने है, वो सारी चीज़े हम समझेंगे, thank you sir, degree समझना, north, west identify किसे करना है, कोई gate से identify करता है, कोई कहीं भी खड़े हो कि identify करता है, exactly क्या method है अपकी धर की zoning करने का अच्छा लोग ये भी question करते है कि मैं bedroom के अंदर जाके देखो कि वहाँ पी नौट सा हो कौन सा है फिर उसके हिसाब से correction करूँ तो कैसे zoning का क्या concept है क्या clarity है सारी चीजे हम समझेंगे इन classes में और इस course की बाद residential वास्त हो तो आप 100% कर सकते है 100% बढ़ हम इसमें इतनी सारी चीजे समझेंगे कि आपके conceptual clarity बहुत अच्छी तरह से हो जाएगे जी मैं आप question answer ले ले जी sir and also remedies सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप सिर्फ remedial course भी करते हैं ना तो मैंडम ने बताया आपको भी solar reaction की minimum minimum 10 से 10 remedy यानि की 160 remedies तो वह गई उसके अलावा जितने भी content चलता जाएगा उसकी remedies अलग मिलती जाएगी अगर आप सिर्फ और सिर्फ remedial वास्तू भी करते हैं तो 50-55,000 पर आपके लगते हैं यहां पर आपको पूरा का पूरा basic to advance सिखाया जा रहा है तो basic to advance जो course आ रहा है मैडम का वो course आ रहा है 15 days की ये classes है day wise content चाहिए तो हमेने आपको दिखा भी दिया है इसके अलावा आपको चाहिए तो आप मुझसे मांग भी सकते हैं मैं आपको शेर कर दोगा इसके अंदर कंप्लेट वीडियो रिकॉर्डिंग सर्टिफिकेशन स्टडी मेटरियल सब कुछ होगा 24th of March से स्टार्ट हो रही है इसका बैस टामिंग तीन बजे का है जैसा कि आज में भीना रखा गया था सारी वीडियो रिकॉर्डिंग्स में आपको अवेलेबल रहेंगी 155555 वाँ थी बहतरी नंबर है टोटल भी मेडम करके देख लिए क्या आता है बेसिक टू एडवांस वास्तू अगर आप वास्तू से अपने घर को बहतर बनाना चाहते हैं इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि किसी भी स्ट्रीम्स को सीखते हैं ना जब किसी भी तरह की मौड़र्टी को सीखते हैं तो किसी भी एक इंडूइज्वल की लाइफ में चेंज ला सकते हैं तो जो भी इस वेबिनार को देख रहा है जो हमारे साथ मौझूद है या जो भी इसको यूटूब पर देखेगा आज रात को बारा बज़े से पहले पहले जो भी पेमेंट का स्क्रीन शॉट बेजेगा उसके लिए ये 7999 का कोर्स रहेगा 7999 रहेगी उनकी कोर्स की फीस तो जिसको भी जोइन करना है वह आज रात को बारा बज़े से पहले पहले पेमेंट करकर 7999 में अपनी सीट को रजेस्टर करा ले उसके बाद ये फीस 15555 ही रहने वाली है यह सिर्फ वेबिनार वेबिनार का ओफर है रात को बारा बज़े त यह और अपनी सीट को रिजर्व करने के लिए अगर ग्यारा सो एकिस सो जो भी आप एक पेमेंट देना चाहें देकर अपनी सीट को रजिस्टर करा सकते हैं और बागी का पेमेंट आप एक या दूदिन के बाद कर सकते हैं तो भी आप मुझसे करकर आप अपने डिस्काउंस के बारे में बात करते हैं सर आपकी अवास ब्रीक हो रहे मुझे बात कर लीजे जी जी और में इसके पहले मैंने आपका एक और जोएन किया था किसका था वो मुझे याद नहीं मैंने कुछ जॉइन किया था पता नहीं यह लग रहे कि शायद मैंने अपसे इंटराइट भी किया था पिछली किसी वेबिनार में आपने कुछ मुझे डियो भी देख करके कुछ ग्रीड के बारे में बोला था क्या अच्छा हो सते आपने प बहुत सारा चीज एक साथ सीखना नहीं चाहती है और मेरे घर का वास्तु बहुत ही खराब था मैं 20 यर्स उस घर में रही हूँ और लास्ट यर्स जून में मैं एक वास्तु वाले को घर पे बुलाई थी दो तिन लोगों को बुला के दिखाया था मैंने बट सबने बोला था कि वास्तु रौंग है और चुकी 20 यर्स हो गए उसमें रहते हैं फ्लैट है हमारा जमशेद्पूर में तो मैं लास्ट बहुत परिशान थी तो मैं किसी को बुलाई और उनके कहने पर मैंने अपना नौर्वेश्ट में मेरा ट्वीलेट है युझाक सीन में मेरा इंटरेंस गेट है और सामने में एक नौर्थ वेस्ट क्याद करडिनर पे मेरा यह रूम है'REूं से अट्टैच बातरूम है तो बातरूम का जो कमबॉड है वो मेरा नौर्थ की तो काफिए मतलब प्रब्लम मैंने कि आ उसमें लेकिन मैंने उनको बुलाया तो उन्होंने बोला कि आप कंबॉड यहां से सिप्ट कर दो मैं तो मैंने हुआ दिया और काम करा के उसको D्. डूसरे जगर किं בח ты नौट नौर्थ इस नॉर्थिइस्ट में तो नॉर्थ के मीडिल पार्ट में मतलब वेक्ट और और नॉर्थ और का मीडिल पार्ट होता है उन्होंने से बोला था कि उसको में अचानक चीमनी बलाष्ट वा और बहुत तेज आग लगई पूरा कीचन जल गया और कीचन हमारा था नौर्थ वेस्ट साइड में वेस्ट डायरेकशन में जो बीच का आप वेस्ट डायरेकशन बोल रहे हो न वेस्ट वेस्ट में हमारा कीचन है प्रमिला जी कौन से दिगरी पर आता हो और डिगरी मतलब आपका ब्रह्मस्थान से मेडिल समझो आप सिष्टी या सेवेंटी डिग्री पर होगा सिष्टी या सेवेंटी तो बहुत ज़्यादा हो गया मतलब इस पेसिफिक बताइए ना आपके पास ग्रिट किया हुआ है नहीं नहीं अभी तो नहीं है मेरे पास मैंडम आपका स्पेसिफिक कोशन पूछ लीजिए एक्चुली इसमें बहुत शोच्व श्मॉल डेटेलिंग्स काम में आती है पर वह स्वाइब कोश्चन किया है यह की मतलब बोलते ना की चैन अगनी कौन में होना चाहिए तो अगनी कौन तो साउथ-east हो गया जो आप बोल रहे हो कि कॉन्फिदेंस का जॉन है तो साउथ-east में मेरा अच्छा तो वहां सिफ्ट नहीं कर सकते क्योंकि वहां मेरा बेडरूम है तो अभी तो मैंने बुला करके किसी को वास्तुपूरा चेंज कराया अपना जो किचन है वहीं पे है लेकिन डायरेक्शन वगरा सब उन्होंने देखा और थोड़ा सा उसमें कुछ मॉडिफाई किया है जो कुछ भी मने वायर वगरा के कुछ करना पड़ता है वो सब उन्होंने किया है उसके बाद I think मेरे को six seven months हो गया है मैं भी घर पे नहीं हूं टोटल मेरी घर खाली हो गई है कोई मेंबर ही घर पे नहीं है मतलब वो को इंसिडेंट होने के बाद मैं घर गई नहीं एक उर्मिलाजी बड़ आपका question अप इग्जाकवी क्या पूछना चाहरे है यह मतलब क्या वास्तू चेंज करने के वजह से इसा कुछ रिजन हो रहा है किया मैं बहुत ज्यादा कुछ रहा है किया अंच्छी एग्शक्ली अगर वास्तु ठीक नहीं है तो उसे प्रॉब्लम्स और परिशानिया जरूर आते हैं तो इस वक्त अगर आप उस गर में दुबारा जाना चाहते हैं तो आइवुड सिजेस्ट कि बाकी चीजों में तो रेमेडी लगी गया आप अपने ब्रहमस्तान को ठीक कर दीजे तो तो थोड़ी से अच्छी एनरजी जाएगी या फिर आप सवर सी बात कर सकते हैं या अगर आपके कोई वेंडर है तो भी इंवर्टेड उल्टा लगा लीचे तो ना भी आप कर लेंगे ना तो घर की एनरजी में बहुत चेंज आजएगा उन्ना तो टाइल की नीचे नीच सब्सक्राइब आपके कि एंचा होती है जो सेंटर में ताया के नीचे लगते हैं इन तीनों चीज़ों में सरे आप कुछ भी कर लेंगा उस्तो हिचे लूट तो में मतलब यह मेरा सौ 실न जो आपने बताया था अपने शिवर जो आपने बताया बाताया था जी को वही मैं उर्मिला जी मैं I think अभी आपका एक क्वेस्टन तो ले चुकी हूं उसके बाद ना आप मुझे आप सवर से बात करके ना मुझे परस्तिली बता दीजे तो वो मैं आपको एक्स्प्लेइन कर दूंगी बड़ डाट इस वन अप बेस्ट डायरेक्शन पर हाविग अगर आप करेंगी तो आप आप समझें ना कि वास्तु एक ऐसा कंटेनर मैं इसलिक पंदरा दिन का समय लग रहा है आपने देखा होगा पांस दिन की क्लासे आती है साथ दिन की और थेंटिक रूप से समझने के लिए उसकी पहले रूट समझे आप उसकी डिग्रिया निकालना समझे फांडेशन कोर्स नहीं यह बेसिक टू एडवांस कोर्स है और पूरा रेमीडियल कोर्स होने वाला है आपने घर पे वास्तु शास्त्री बुलाया आपने उसको कुछ एनरजी एक्षेंज दिया होगा यहां पर सिर्फ रात तक अगर पेमेंट करें तो 7999 के अंदर आप ए सीभर दॉर से यह बादा करते हैं मुनच को भी हुआ रादे राही और सर आ यह यह नहीं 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 अजी ऊंसर नो not from him hello Amarlal ji rade rade any remedy to sell the flat any remedy to sell the flat तो एक छोटी सी remedy बता देते हूं अभी मैं आपको कि आप North West में जो घर आप बेचना चाहते हैं उसकी बाहर जाए घर के बाहर जाए और ऐसे अपने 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 कामरा लिके ऐसे फोटो पिक कर लेजे घर के बाहर से अपने बाहर जाए तो वो क्लिक कर लीजे उसका एक प्रिंट आउट लीजे और उस प्रिंट आउट को घर के North West की बॉल पे लगा दीजे उस प्रिंट आउट को घर के North West की बॉल पे लगा दीजे लगाने से पहले फोटो के प्रिंट आउट के पीछे रेड कलर से अफ़रमेशन लिख दीचे अफ़रमेशन कैसे लिखेंगे थांक्यू गॉट इस फ्लाइट इस सोल थांक्यू इस फ्लाइट इस सोल ठीके अफ़रमेशन has to always be present tense विद अ रेड पें रेड पें राइट अफ़रमेशन थांक्यू गॉट इस फ्लाइट इस सोल और उसको स्टिक कर दीचे और यही सेव काम आपका और अप्लिफाइट तरह से हो सकता है अगर आप इसमें यंत्र यूज़ कर ले यंत्र में भी पोटो लग जाते हैं तो आप यंत्र भी यूज़ कर सकते हैं इस चीज़ के लिए प्रॉपरिटी सेलिंग के लिए और नौट वेस्ट में रख सकते हैं वो भी बहुत बेनिफिश्यल होता है ठीक है और भी बहुत रेमिडीज होते हैं पर ये भी बहुत अच्छी, इजी, एफेक्टिव है तो कौन सा यंत्र यूज़ के लिए यंत्र उसके लिए आप उसको यंत्र में भी फोटोस डाल कि आप उसको रख सकते हैं और ये कौन लिख लिए साथ में आपको इक स्विच वर्ड चान्ट करना है अगने अगने ठीक है, आपको स्विच वर्ड चान्ट करना है अगने ठीक है आप ये दो रेमिडिज कीजे थोड़ा सा पो पॉजिटिविटी जरूर राएगी इसमें, आपके इस काम में अगने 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 ऐसे बोलके इसले में और लोगों का बी क्वेस्च लेना चाहूंगे ठीक है, बढ़ अगर अगर आप कोर्स मेंगे, तो आपको पैस्टिन नहीं रहेगा, फिर आप खुदी सल्यूशन मस्टर बन जाएंगे, ओके अमर्णाल जी, लवली टॉपिंग टेो, थेंक यू थेंक यू में आप इस्पीकर मोड पे ले लीजिए गाइनर रावल जी इसे बात करेंगी सबनेरे स्भीकर मोड पी हूं थी ज गया ऑट आपने कैम अफ किया है शाया बहुत अच्छे से knowledge दी आपने थैंक यू सो मॉच वेलकम तो मैं वेबिनार ओके माम थैंक यू माम कुछ लोग face देखके या कई पर हमारा question से ही वो कुछ बता देते कि आपके घर में ये वास्तु problem होगी वो कैसे बता देते mostly क्या होता है न mostly जो ये करते है न फीस बीके most लिए उन लोगों को कुछ सिद्धिया होती है तो जब आप पढ़ेंगे न तो आपको पढ़ा नहीं पाएंगे वो चीज़ वो देखके बता देंगे क्योंकि वो सिद्धी उन्होंने की है लेकिन पर इसे बता देंगे कि कोई वेसे scientific logic नहीं है तो इसलिए वो आपको study नहीं कर आपाएंगे इस चीज़ के और मैम ये भी पता चल सकते है कि कोई भी problem हो कि वो किसी वास्तु की वज़े से है या कोई और reason है उसका कि वास्तु की वास्तु नहीं देखे लिखे बहुत सरी चीज़े होती है सपोस्स जैसे मैं हमेशा बोलती हो किसी को diabetes हो गया चीक है अब diabetes में वो kidney के उपर pressure देती है लेकिन ऐसे नहीं है न कि सिस एक चीज़ की वज़े से हमें diabetes होगा बहुत सारी चीज़ों का reason involved होगा तब जाके होता है arthritis हुआ तो बचपन से ही अब खराग खा रहे हैं अपनी body को ध्यान नहीं दे रहे हैं इतनी सारी चीज़े करें body abuse करें तब जाके बाद में आपको arthritis होगा तो ऐसे ही वास्तु is also one of the areas of awkward जिससे आप बहुत अच्छा result अपनी life में ले सकते हैं अफकोस आपको जितनी knowledge बढ़ती जाएगी आप उतना और अच्छा अच्छा करते जाएगी लेकिन वास्तु भी एक इतना important factor है कि उसको correct करके आप major significant changes in your life you can experience 100% मैं अभी जैसे बोल देते हैं कि आपका south heavy होना चाहिए जी लेकिन water tank south में अगर कर दिया तो को करते कि पानी है इसको तो north में रखना चाहिए तो आप overhead हम south में कर सकते हैं overhead water tank हम south में रख सकते हैं जो cemented होता है क्योंकि overhead उपर हुआ और वो zone को आज सच भारी ही कर रहा है उसमें water की disbalancing नहीं हो रही है तो आप overhead water tank जब भी रखना चाहिए keep it in south वो आपको बहुत अच्छा रहेगा या west में रख भी जी तो और भी अच्छा है ठीक है प्रिणा जी ठीक है प्रिणा जी ठीक है प्रिणा जी थाइंक यू जी दिनेश जी अली सहर रादे रादे जी रादे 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 डिनेश जी कैसे है बढ़ी है बढ़ी है यह बहुत अच्छा नागी जी दिनेश जी बहुत अच्छी knowledge रहेगी है मैं बहुत कुछ सेखने है एक मैं मेरा question था कि south east में मेरा store है जो मैंने पहले plan किया था toilet के लिए बट मैंने उसमें toilet का कुछ भी नहीं लगाया अब मैं उसको एज़े store यूज कर रहा हूँ उसमें मेरा होता है medicine का काम मैंने उसमें जादे medicine के ही boxes बढ़े पड़े है या कुछ उनसे related इस्ट्रूमेंट या कुछ ऐसे रहते है तो उसका क्या करना है अब आपको क्या करना है store में तो कोई problem नहीं है ठीक है store में आसाच कोई problem नहीं है जितना हो सकते है उतना south east में pink color को use कीजिए और medicine का एक डबबा उठाकर at least north north east में रख दीजिए बिनेश जी आप है क्योंकि आपकी screen हांग हो रही है अच्छा मुझे लगा आपकी screen pause हो गए तो आप at least एक डबबा उठाके ना north north east में रख दीजिए ठीक है एक डबबा उठाके रख दीजिए north north east में और एक डबबा उठाके रख दीजिए west south west में आपका काम है ना medicines का जी मैं हां तो आप एक डबबा उठाके रख दीजिए west south west में एक डबबा north north east में रख दीजिए और बाकी जो आपने store बनाया है और वो use कर रहे हैं अब आप उसको चलने दीजिए क्योंकि demolition तो possible ने है बस pink कर दीजी ठोडें थीक tiak yet रावत तर से आप का वेबिनार बहुत अच्छा था बहुत अच्छा था तो किसी को कुई प्रॉब्लम नहीं होगी तो किसी को कुई प्रॉब्लम नहीं होगी तो किसी कि अब जो प्रॉब्लम नहीं होगी तो कि अब इसकी प्लानेट की जगा कहा होती है और क्या उसकी रेमेडी कर सकते हैं इसमें नौर्थीस्ट की कोई रेमेडी है तो टॉलेट में अभी के लिए आप यह रेमेडी कीजिए कि ब्लू कलर का जीरो वाट का बल्ब हैंक कर दीजिए उपर रूफ पे ठीक है और जो 24 गंटे चलता रहे दूसरा क्या करना है नीले रंग की वास्तू टेप लीनी आपको और जैसे ना यह दिखिए जैसे यह आपकी यह आपका बात्रूम है जैसे यह आपकी कुमोड सीट हो गई ठीक है तो नीची फ्लोर पर कुमोड सीट को कवर करते हुए ऐसे तीनों तरफ ऐसे आपको वो नीले रंग की वास्तू टेप लगा देने है ठीक है दानिश जी और सी डेसेक्ट बताई जाएंगी कि अजी अगरवाल जी रादे रादे जी का अनुम्ट कर लेजे प्लीज कि अज का वो समझा नहीं मुझे की आज पेमेंट के तो seven double nine सब्सक्राइब को पांट सो पच्पन रुपए पंदरा दिन की एक लास है इसके अंदर लाइफ रिकॉर्डिंग स्टुडी मट्रियल इसके अंदर मिलेगा पंदरा अजार पांट सो पच्पन रुपए इसका एनरजी एक्षेंज है रात को बारा बज़े से पहले पहले अगर किसी ने पेमेंट किया है तो उसके लिए 7999 रुपए यानि की 8000 में एक रुपया कम आपकी फीज है जिनको भी जोइन करना है वो इस नंबर पर पेमेंट करकर इसकी शॉट मेरे नंबर यानि 766559566 पर बेज सकते हैं और अपनी की दशा बदल सकता है कहते हैं दिशाओं से दशा बदलती है तो अपनी दिशाओं को सिंक्रोनाइज कीजिए और लाइस में प्लेसिंग लाइए कम्प्लीट बेसिक टू एडवांस है ये तो आईए और सीखिए मेगा जी गुद आफनूर में जी रादे रादे अंगे रादे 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 तैंक यू मैं जैसे अब आप तिखाएंगे और कुछ अगर हमें आगे डिस्पिकल्टी जाई इस चॉपिक पे तो यह बहुत बढ़ी है जी समय öldंशन के बाद आप फाइब आन्विटा बहुत के बादे रादे पाहट बाहत है करें 10 टाइम से तू टाम्स करें बारें कभी एक या दो बार कभी बाइचांस हो जाए विकॉज निगा अदर्वाइस आप जितनी बारव हम पर उप जाएंगे अको जाएगी आपको लिए जाएगी प्लारिटी मिलेंगे लिकार्डिंग मिलेंगी नोट्स आपको मिलेंगी अपने नोट्स भी बनाते रहें और मैं पूरी case studies तख भी लाइज तो आपके साथ पूरा उन case study और case study भी एक या दो दिन हम case study तो करेंगे तो case study में आपको और clarity होती जाएगी पिर जितने भी doubts है आप पूछते रहें मैं बताते रहूंगी that is never an issue Thank you ma'am Actually ma'am जैसे अभी हम नए घर में shift हुए है पर मुझे ऐसा लग रहा है कि जब से यहाँ है थोड़ा वा सब लोगों में imbalance हो गया है काम को लेके everything तो देखा आपने कुछ रिलाइस कि घर की पावर कितनी बड़ी है कि नए घर में शायद इस बालेंस होंगे तो इसकी वज़े से आपको खुद से फील हो गया तो आप सीखेंगे और उनको खुद से बालेंस कर लेंगे तो बस your job is done फिर से वही शांती सोख शांती सब कुछ वापस आजाएगी तो अभी कुछ नहीं कर सकते हैं मैम फिलाल क्लास को हमारा शुर होगा 24 गो तो आप मेजे अच्छा ठीक है पैसे कर लीजे अपका आपका जो पूजा रूम है वो कहां पे है आपको पत अपा है नोर्थ-पिस्ट में है बहुत अच्छी बात है उसको ठोबा सा और बल्ल्यू कंलर ने जितना ब्ल्यू कंलर होसेते इंदे अ Chen कीजिए और पूजा करते हुए नौर्थ को देखिए ठीक है साथ ही साथ घर का जो नौर्ट इस्ट है ना वहां पर एक सॉल्ट का लाम्ट लगा लीजिए जो चॉबिस घंटे जलता रहे थोड़ी पॉजिटिविटी आपको डेफिनेटली उससे आएगी तो नौर्ट होते हैं आपको अमेजान या कहीं भी किसी दुकान से लोगे लिए वैलिबल होते हैं वह ले सकते हैं थैंक यू मैम सॉल्ट खतम होने वाला हो तुपी रीफिल कर दीजिए उसको लेकिन जलाके रखिए ठीक है मिगजी थैंक यू मैम ती जोन हाउस के लिए भी आप अच्छा प्रीटी जी वेलकम प्रीटी जी थाइंक यू सो मच प्लेसिग यार टॉस्ट इन फैमिली ऑफ स्टार साइंक यू सो मच पी जोन एक सर्ण को अन्म्यूट कर सकते हैं कि एक मिनिट जी अगर वह एंड्रेस कर पाएं तो क्योंकि थोड़ा सा टी जोन ना ऐसे नहीं हो सकता मतलब मैं उनको ना जिसी दिखिए इस तरह का इस तरह का घर है राइट सर जी जोन ऐसे हो गया अगर पीटी जी कांफरमेशन दी पाए साथ साथ तो और अच्छा है मैंने सबके हैंड डाउन कर दिये प्रीटी जी जिन् कर देते हैं आइटिंग मढब हैं थे जो सेंटर पॉइंट प्रतिमा जी प्रतिमा जी अब ये लिए जो मैं आपको रेमेडी दूंगी ना को मैं ये दूंगी इस तरह से घर को दो भाग में डिवाइट कर लीजे एक ये वाला भाग आगया आगया प्रतिमा जी समझे दो भाग में इमाजिन कर लीजे दो भाग में आपका गा ठीक है चीक है प्रतिमा जी मैं ऐसा जो आपने टी जो आपने बड़ा सा जो टी का हेड बनाया है वो उसके पीछे समझ जीजे अगर उसके पीछे मेरा गहर है और ये ये दोनों रोड मेरे घर के सामने जा रही है ठीक है पर आपको घर टी जो नहीं है ये रोड है ये रोड है ये रोड है ये रोड है और आपको घर कौन से शेप में है स्क्वेर में ये ठीक ये जो रोड आपने जाहा लिखा इसके ठीक ऊपर में यहां पे कहीं पीछे मतला पीछे हो गया इसके पीछे है नहीं नहीं प्रतिमार जी फिर आप प्लीज इसको चिंता मत कीजिए फिर ना आपकी घर को जेनरली बैलंस कर देंगे ना अगर और आप अपना मैप मुझे शेयर कीजिए मैं आपको 100% हेल्प करूँगी जब और भी होगा आप शेयर कीजिगा आप तो आई गए है यह आपके घर के एंटर्स में गेट में प्रॉब्लम है लेकिन फिलहार आपको क्या करना है जो भर की एनरजी है उसको सोबर डाउन करना है तो अगर आपके लिए पॉसिबल है मंजूशा या सेंटर पिरामिट वो हो यूज कर लीजे नहीं तो कमसे कम एक रेमीडि रोज कीजिए निले फूल ले जैज़ो निले कोई भी निले रंक का फूल लेलीज़े नाच्रिल फूल जो होते जे निले रंक का नाच्रिल फू पानी से निकल जाएगा, तो तिलक करते हैं ना इस फिंगर से इसे तिलक करते हैं, वो लीजे, और उस तिलक की जो फिंगर है आपकी, उससे आपको अपने नौर्थ की वाल पे, अंदर भी और एंट्रेंस पे भी, आपको रोज स्वास्तिक बनाना है, ठीके रोज आपको उस कर ये एक मिनट रोखे स्च honoring, जाप satis लेय स्वास्तिक कली कॽता है को चेकंगे से इस स्वास्तिक बनाने के ली ऐसे स्वास्तिक बना yagap और पहले पेली स्वास्तिक बनाने के लिए बनाये लोग कैसे बनायेंगे स्वास्तिक? इचिके? लेकिन यह wrong method है स्वास्तिक बनाने का, जब भी आपको स्वास्तिक बनाना है तो इस तरह से नहीं बनाना चाहिए, फिर आपने ना उसको cut कर दिया, तो जब आप स्वास्तिक बनाएंगे, पहले यह बनाया, उसके बाद आपने यह बनाया और फिर आपने अंदर बिंदोय तो इस तरह से आपको स्वास्तिक बनाना है कि कुछ भी कठ नहीं हो रहा है, कि कठ नहीं होना चाहिए, बस कुछ भी स्वास्तिक बनाएंगे, तो इस तरह से प्रतिमा जी आपको क्लियर हो गया, तो इस तरह से नौट में रोज दीज ऐसा स्वास्तिक बनाएंगे, प्रति अगर इसमें क्या होता है मोस्ट ली न अगर इखी परसन का घरे ग्राउंड और फर्स्ट्रों और इखी फैमिली रह रहे हैं पूरा उक्किपाई करके है अगर अगर अब इकी बंगलो में बोल रहे हैं और बर अलग अलग वास्तू करते हैं लेकिन अगर आप ही का है तो वास्तू तो अलग अलग होगा लेकिन इकी सेंटर पॉइंट से अब सारी डिरेक्शन जज़ कर देंगे कहां पी North है, कहां पी East है, कहां पी West है, कहां पी क्या है, और उसके हिसाब से आप बास्तू करेंगे फिर, अब जिसे आपकी किछन है अगर ग्राउंड फ्लोर पे, जी मॉनिका जी एक मिनट में बास बात सुने, अब अगर आप ही रह रहे हैं, ग्राउंड और फर्स दोनों पे, आपका किछन है सपोस्ट ग्राउंड फ्लोर पे, और फर्स दोर पे रूम हो गया, उसके किछन के उपर फर्स दोर पे रूम आ रहे हैं, तो मैं आपको कभी अड्वाइस नहीं करूंगी कि आप उस रूम में रहे हैं, क्योंकि उसके नीचे किछन है, लेकिन अगर अच्छा मैं एक नौर्थ एस्ट में बेड्रूम एक नौर्थ वेस्ट में तो बच्चों को कौन सा देना चाहिए, नौर्थ एस्ट में मत दीजे, नौर्थ एस्ट का जो बेड्रूम है आप दे सकते, नौर्थ वेस्ट का देंगे, क्यों होगा बच्चे आते जाते रहें मन नहीं लगेगा चंचलता रहेगी थोड़ी सी नॉर्ट वेस्ट के बेड्रूम में और नॉर्ट इस्ट वैसे आइडिली हमारा भाप में बेड्रूम नहीं होना चाहिए तेरह साल तक के बच्चे फिर भी नॉर्ट इस्ट में रह सकते हैं या थोड़े से बड़े शादी लायक तक पर उसके बाद बिल्कुल भी अड्वाइजबिल नहीं है तो अब इन दूनों में इसी ही चॉइस है तो मैं बोल दूंगी कि आप उन्हें नॉर्ट वेस्ट का बेड्रूम दे दीजे लेकिन उसको हमें प्रॉपर बैलंसिंग करनी चाहिए तो उसमें जितना हो सकते हैं उतना ओफवाइट कलर का यूज़ कीजिए लोगों ने आए बलैसिंग की क्लास ली अगर आप जानते हैं वास्तु किस तरीके से अपनी लाइफ में डालता है और आप उसको बहतर बनाना चाहते हैं और ज्यादर सीखना चाहते हैं तो एक और जगे से अप सीखिए पूरा का पूरा वास्तु जो भी मैडम पढ़ाने वाली है पूरा का पूरा शास्त्रविद्ध है आईए सीखिए लौजिक के साथ और अपनी लाइफ में अपने परिवार वालों की लाइफ में एनर्जी को फ्लो होने देजिए और अपनी लाइफ में प्रॉस्पर्टी अबेंडेंस और ना जाने क्या-क्या जितनी भी विश मौरिया यूटूब चैनल पर जा सकते हैं आघ जो आपको निंगं यूटूब का लिंग दिया गया है तो दो वेविघ् Nope वह ह थैंक्यू रादे. Rade to all. Thank you. Thank you very much. Rade, Rade, Miam. Rade, Rade, Rade. Rade, Rade, Rade. Thank you.